Hello friends, welcome to our YouTube channel Thai BL series ai long Nhai में आपका स्वागत है। एपिसोड के स्टार्टिंग में एक ही मॉम को दिखाया जाता है जो कि नाई से कह रही होती है कि कि तुम दोनों एक ही कमरे में रहते हो, मुझे इस बात पे डाउट है कि तुम दोनों लोग नॉर्मल फ्रेंड नहीं हो। तो ये बातें सुनकर यहाँ पे नाई हंस रहा होता है और उससे कहता है कि क्या तुम्हारा हो गया, अगर आपका हो गया तो क्या मैं यहाँ से जा सकता हूँ, एक्चुअली कल मेरा एग्ज़ाम है और फिर मुझे जाके किताबें पढ़नी है। तो यहाँ पे उसकी डायन मॉम कहती है कि मैं तुम्हें कमांड दे रही हूँ, मैं तुमको आदेश दे रही हूँ कि तुम आज से ब्रेकअप कर लो। ये बात सुनकर नाई बहुत ज़्यादा शौक होता है और गुस्से में उठ जाता है और उससे कहता है कि मैं कभी भी उससे ब्रेकअप नहीं करूँगा। तो यहाँ पे राजन कहती है कि मुझे पता था कि तुम मुझसे ऐसे ही जवाब दोगे, मुझे सिप को आई को पालने नहीं देना चाहिए था। सिप एक गलत जेंडर वाले इंसान के साथ एक घर में रहता था और इसी वजह से आई इस तरह से हो गया है। राजन की बातें सुनकर नायक गुस्से से कहता है कि मुझे नहीं लगता कि मैं ये खाना वहाँ तक ले जा सकता हूँ और इसलिए मैं इस खाने को यहीं पे छोड़ के जा रहा हूँ। और जाने वाला होता है तभी यहाँ पे राजन उसको बहुत कस के पकड़ लेती है और उसको बैठा देती है और अपने चुड़ैले वाले नाखूनों से उसके हाथ को बहुत ज़्यादा ज़ोरों से नोच रही होती है। तो यहाँ पे नायक उसे कहता है मुझे छोड़ो, ये मुझे दर्द हो रहा है, और गुस्से में कह रही होती है कि फिर भी तुमने मना किया, तुम्हें उससे ब्रेकअप करना ही होगा, मैं अपने बेटे को वापस लेके जाऊंगी और उसकी शादी एक लड़की से करूंगी जिसे मैं पसंद करती हूँ। तुम जानते हो क्यों? क्योंकि वो सिप का असली औलाद नहीं है, वो एक नाजायज़ औलाद है। और कहती है कि ज़रा इस बारे में सोचो, अगर उस घर के लोगों ने सच्चाई जानने के बाद आई को एक्सेप्ट नहीं किया तब उसके लिए कौन बचेगा और कौन उसकी तरफ रहेगा। मैंने आई को उस लड़के से इंट्रोड्यूस कराया था जब वही दोनों लोग कनाडा में थे और डायन वाली आवाज़ में कहते हैं कि मैं आई की मॉम हूँ और मैं उसे वो देना चाहती हूँ जो उसके लिए अच्छा है। और यहाँ पे राजन एक असली इंडियन जालिम सासू माँ वाली हरकतें कर रही होती है, जो एक सासू माँ अपने बहू को बहुत ज़्यादा परेशान करती है, ऐसे यहाँ पे राजन अपनी बहू यानी कि नाई को बहुत ज़्यादा परेशान कर रही होती है। तो यहाँ पे नाई कहता है कि यह इस बात को नहीं जानता ना कि वो सिप का असली बेटा नहीं है। तो यहाँ पे राजन कहती है नहीं, वो इस बात को नहीं जानता और मैं कभी उसे इस बात को बताऊंगी भी नहीं। तो यहाँ पे नाई कहता है कि इसे ऐसा ही होना चाहिए क्योंकि जब भी तुम इस बारे में किसी और को बताओगी तो ये तुम्हारी तुच्छ सोच को दिखाएगा। और कहता है कि क्या तुम्हें सच में लगता है कि वो लोग तुम्हें आई को ले जाने देंगे? तुम जिसने आई को छोड़ दिया था वही लोग तुमसे ज़्यादा आई से अटैच्ड है, समझी? तो ये सुनकर उसकी सासू माँ और ज़्यादा गुस्सा हो जाती है, उसके हाथों को और ज़्यादा नोचने लगती है और उससे कहती है कि तुम जैसे कीड़े मकोड़े केचुए जैसे प्राणी की हिम्मत कैसे हुई मुझे सबक सिखाने की। तो यहाँ पे नाई कहता है कि मैं बहुत प्यार से कह रहा हूँ और मुझे ये सोचने पे मजबूर मत करो कि तुम एक घटिया और डिसरिस्पेक्टफुल औरत हो, और इन सब चीज़ों के बावजूद तुम अपनी बेटी को बताओ कि वो एक वुमेन है और वो लड़कों के दरवाज़ों को नॉक ना करा करे। यूजुअली मैं पहले किसी से उलझता नहीं हूँ, लेकिन ये तुम हो जो कि पहले मुझसे उलझी, और अगर तुमने दोबारा मेरे से उलझने की कोशिश करी तो तुमको इससे ज़्यादा भुगतना पड़ेगा। तो यहाँ पे राजन कहते हैं क्यों, तुम क्या करोगे?
हाउ डेयर यू, अगर तुमने हमारे साथ कुछ भी करने की कोशिश की तो मैं बहुत ज़्यादा ज़ोर ज़ोर से चिल्लाऊंगी कि तुमने मुझे और मेरे डॉटर को बुल करने की कोशिश करी। तो यहाँ पे नाई कहता है कि मैं बात जानता हूँ कि सोशल मीडिया पर बुली करना तुम्हें बुली करने से ज़्यादा बेटर है और मैं डेफिनेटली ऐसा कुछ भी नहीं करूँगा जिसकी वजह से मैं मुसीबत में पड़ जाऊँ। उसके बावजूद मेरी सच्ची संवेदनाओं के साथ मैं तुम्हें ये बताना चाहता हूँ कि तुम्हारी एक मेल बहू है। नाई अपनी सासू माँ से ऐसा बोल के मुस्कुराते हुए वहाँ से चला जाता है और उसकी सास राजिन उसे देख के बस चिल्लाती ही रह जाती है। फिर मैं नेक्स्ट सीन में आई को दिखाया जाता है जो कि नाई के ना आने से बहुत ज़्यादा परेशान होता है और कह रहा होता है कि नाई को इतना समय क्यों लग रहा है, और फिर वो ढूंढने के लिए मतलब नाई को चेक करने के लिए रूम से बाहर नीचे जाता है। और फिर हमें नाई को दिखाया जाता है जो कि अपनी सासू माँ का दिया हुआ खाना पार्क में ले जाके बहुत प्यार से खा रहा होता है। और जब आई नीचे आकर देखता है तो नीचे भी नाई नहीं होता, तो वो नाई के पास कॉल लगाता है और उससे पूछता है कि तुम कहाँ पर हो। तो यहाँ पे नाई कहता है कि मैं पास के ही पार्क में हूँ, तुम वहीं पे मेरा इंतज़ार करो, मैं बहुत जल्द वहाँ पे आ जाऊँगा। तो यहाँ पे आई कहता है कि वहीं पे मेरा इंतज़ार करो, मैं तुम्हारे पास आऊँगा। तो नाई उसे कहता है हाँ ठीक है, लेकिन अपने साथ घाव पे लगाने वाली दवाई लाना मत भूलना। तो यहाँ पे आई कहता है कि तुम्हें ये जख्म कहाँ से मिले और कैसे मिले। अब यहाँ पे नाई आई को कैसे बताए कि उसकी सासू माँ ने उसके साथ अत्याचार किया है, तो वो आई से कहता है कि तुम इन बातों को जाने दो। तो यहाँ पे आई कहता है तो इसका मतलब ये है कि तुम मेरी मॉम से मिल चुके हो। तो यहाँ पे नाई उसे कहता है कि तुम ज़्यादा बातें मत करो और जल्दी से मेरे पास आओ। तो यहाँ पे आई कहता है हाँ ठीक है, तुम चिंता मत करो, मैं तुम्हारे पास आ रहा हूँ। और यहाँ पे आई जाता है मेडिकल शॉप पे, वहाँ पे कॉटन और एंटीसेप्टिक क्रीम वगैरह लेता है और फिर नाई के पास वापस आता है। तो यहाँ पे नाई जो होता है वो आई को पार्क में देखता है और उससे जाके टकरा जाता है जानबूझकर, जिसकी वजह से आई को चोट लग जाती है और वो नाई से कहता है नाई मुझे दर्द हो रहा है। तो यहाँ पे नाई कहता है कि हाँ मुझे भी ऐसा लगा जैसे कि अभी मुझे हेडशॉट पड़ा हो। तो यहाँ पे आई कहता है क्या तुम अभी भी ग्राउंड में खेल रहे हो और बताओ मेरी मॉम ने तुमसे क्या कहा, किस बारे में बात कर रही थी वो। तो यहाँ पे नाई कहता है कि तुम्हारे उस डेंजरस मॉम से बढ़िया था जो अभी कुछ भी हुआ है। तुम जानते हो कि तुम्हारी मॉम मुझे पसंद नहीं करती और उससे भी ख़राब चीज़ ये है कि मैं भी तुम्हारी मॉम को पसंद नहीं करता। तो यहाँ पे आई कहता है नाई, तो नाई उससे कहता है कि चलो पहले हम लोग कहीं सीट ढूंढते हैं आराम से बैठकर बात करने के लिए। और फिर दोनों लोग पास की बेंच पे बैठते हैं। तो यहाँ पे नाई जो था वो आई से कहता है खैर तुम्हें कैसे पता चला कि तुम्हारी मॉम यहाँ पे आई थी। तो यहाँ पे आई कहता है कि मैंने तुम्हें काफ़ी देर से नीचे देखा, तो मैं तुम्हें ढूंढने के लिए नीचे गया, तभी मैंने अपनी मॉम और जॉम को कार में जाते हुए देखा। तो यहाँ पे नाई कहता है वैसे तो मैं तुमको इन सारी चीज़ों में नहीं घसीटना चाहता, लेकिन ये प्रूफ है तुम्हारी घटिया मॉम का कि वो मुझे पसंद नहीं करती। तो यहाँ पे आई बहुत प्यार से पूछता है कि क्या तुमको दर्द हो रहा है। यहाँ पे नहीं कहता नहीं, क्योंकि मेरी पेन ग्लैंड्स बहुत ज़्यादा मजबूत हैं और सासू माँ की प्रॉब्लम जो है वो एक कपल लाइफ के लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। उन्होंने मुझसे कहा कि मैं तुमसे ब्रेकअप कर लूँ। तो यहाँ पे आई कहता है तो फिर तुमने उनसे क्या कहा। तो यहाँ पे नाई कहता है कि मैंने उन्हें मना कर दिया, मैंने उनसे कहा कि मैं ऐसा कभी भी नहीं करूँगा, वो मुझ पर और तुम्हारे डैड और नान पे बहुत ज़्यादा गुस्सा थी, लेकिन चूंकि मैं तुम्हारे डैड और नान हम तीनों साथ में हैं और इसीलिए मैं तुम्हारी मॉम से ज़रूर जीत जाऊंगा। तो यहाँ पे आई कहता है नाई मुझे इंक्लूड करके चार लोग हैं, मैं उनके पास जाऊंगा और उनसे कहूँगा कि वो तुम्हारे पास आकर तुमसे माफ़ी मांगे। और फिर ऐसा बोल के वो उसके हाथों पे पट्टियाँ बांधता है। तो नाई उसे कहता है कि आई तुमको ऐसा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, और उनसे कहता है कि एक्चुअली वो तुम्हारे लिए डम्पलिंग्स लेकर आए थे, लेकिन मैंने वो सारा का सारा खा लिया और वो सच में बहुत ज़्यादा टेस्टी था। मैं एक जगह जानता हूँ जहाँ से मैं तुम्हारे लिए ख़रीद के बाद में ले आऊँगा। तो यहाँ पे आई कहता है कि तुम्हारे जैसे कंजूस से मैं इस तरह की कोई भी उम्मीद नहीं रखता।
तो यहाँ पे नाई कहता है कि सासू माँ से झगड़ा करने में कुछ इन्वेस्टमेंट की तो ज़रूरत पड़ती ही है। तो यहाँ पे आई कहता है क्या तुम इस चीज़ को एक्सेप्ट करते हो कि तुम मेरी वाइफ हो? तो यहाँ पे नाई कहता है हाँ ठीक है, मैं इस चीज़ को एक्सेप्ट करता हूँ कि मैं तुम्हारी वाइफ हूँ और अब तुम्हें अच्छा फील हो रहा है। तो यहाँ पे आई कहता है मुझे कैसे तुम जैसे इंसान पे क्रश हो गया नाई। तो यहाँ पे नाई कहता है तुम्हें बहुत लेट हो चुका है अब अपना माइंड चेंज करने के लिए। तो यहाँ पे आई कहता है कि मैं कभी भी ऐसा नहीं करूँगा, यहाँ तक कि मैं ये सोच भी नहीं सकता कि मैं कभी तुमसे ब्रेकअप करूँगा, बल्कि मैं तो ये सोचता हूँ कि कैसे हम दोनों लोग साथ में एक दूसरे के साथ बुढ़े होंगे। तो यहाँ पे नाई कहता है ये सब बातें बंद करो, क्योंकि एक हैंडसम व्यक्ति हमेशा हैंडसम ही रहेगा। और उससे कहता है कि एक मिनट, तुमने नान से प्रॉमिस करा था ना कि तुम कभी भी अपनी मॉम से इन्वॉल्व नहीं होगे। तो यहाँ पे आई कहता है हाँ। तो नाई उससे कहता है तो ठीक है, अपने शब्दों को बिल्कुल वैसे ही रखना, बाकी तुम इस चीज़ को मुझ पे छोड़ दो। तो यहाँ पे आई जो होता है वो नाई को होल्ड कर लेता है, कहता है कि हाँ तुम सही कह रहे हो। तो यहाँ पे नाई कहता है कि हाँ मैं स्मार्ट हूँ और अब तुम मुझे इस तरह से होल्ड करना छोड़ सकते हो। उसके बाद फिर यहाँ पे नाई कहता है कि मुझे बहुत ज़ोर की प्यास लगी है। तो आई उससे कहता है क्या तुम चाहते हो कि हम लोग कॉन्डो पे चल के पानी खरीदें? तो यहाँ पे नाई कहता है कि मैं आंटीज़ के शॉप पे पानी खरीदना चाहता हूँ। तो यहाँ पे आई उससे कहता है क्या वो काफ़ी दूर है और वहाँ पे पार्किंग लॉट भी नहीं मिलता जल्दी से। तो यहाँ पे नाई कहता है कोई बात नहीं, मैं खुद से स्कूटर को राइड कर लूँगा और अभी मूड मेरा मूड है पीपो मिल्क वो भी एनर्जी शेक के साथ पीने का। तो यहाँ पे आई कहता है कोई बात नहीं, मैं बाइक राइड कर लूँगा और तुम मुझको टाइटली हक करके रखना, मतलब पकड़ के रखना। और उससे कहता है कि तुम एनर्जी ड्रिंक पीना चाहते हो क्योंकि आज की रात बहुत ही ज़्यादा थकाऊ होने वाली है। तो यहाँ पे नहीं समझ आता कि आई कहना क्या चाहता है और वो उससे कहता है कि बिल्कुल भी नहीं, मुझे कल के एग्जाम के लिए बुक्स को पढ़ना है। फिर मैं नेक्स्ट में आई को दिखा जाता है जो कि नाई से स्कूटर की चाबी मांगता है और मोटरसाइकिल को एक्चुअली स्टार्ट करता है और नाई से कहता है कि मुझको टाइटली हक कर लो ताकि तुम गिरो ना। फिर नेक्स्ट सीन में हमें नाई को दिखाया जाता है जो कि एग्जाम हॉल से एग्जाम दे के निकलता है, अपने बैग के पास आता है और अपनी की चेन को देख के कहता है कि तुमने इसका ध्यान क्यों नहीं रखा, ये काला होता जा रहा है। और तभी यहाँ पे नाई आई की बैग की की चेन देखता है और कहता है कि आई की की चेन इतनी ज़्यादा नई नई क्यों दिख रही है। और फिर यहाँ पे नाई जो है वो आई की बैग की की चेन निकाल लेता है और कहता है कि इसे मैं ले लूँगा हबी। और तभी यहाँ पे आई आ जाता है तो नाई उससे कहता है आई क्या मैं अपने वाले की चैन से तुम्हारा वाला की चैन बदल सकता हूँ क्योंकि मेरा वाला ब्लैक हो चुका है। तो यहाँ पे आई मना करता है, कहता है कि नहीं, क्या हुआ अगर तुम इस तरह से क्यूट फेस बना रहे हो या तुम मुझसे भीख भी मांगोगे तब भी मैं तुमको नहीं दूंगा। और कहता है कि ये बतख मेरा दोस्त है मुझसे बातें करने के लिए, जब तुम मेरा ध्यान नहीं रखते हो तब। तो यहाँ पे नाई कहता है कि ये एग्ज़ाम का समय चल रहा था और इसके बाद मैं पूरा दिन तुम्हारा ध्यान रखूंगा और मैं इस चीज़ की शुरुआत करूंगा तुम्हें एक ट्रिप पे ले जा करके। जब भी मैं अपने एग्ज़ाम ख़त्म कर लेता हूँ मैं टाउन के ग्रुप के साथ ट्रिप पे जाता हूँ और इस बार हम लोग नॉर्थ जा रहे हैं, तो मैं सोच रहा हूँ कि हम लोग तुम्हारे नान के घर पे चलते हैं। तो यहाँ पे आई जो होता है वो नाई की कमर पकड़ लेता है, उससे कहता है ठीक है फिर तुम उन सब लोगों को मेरे घर पे लेके चलो। तो यहाँ पे नाई कहता है हाँ ठीक है, लेकिन अभी के लिए क्या प्लीज़ तुम अपने हाथ को मेरी कमर से हटा सकते हो क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे लोग हैं और मुझे शर्म आ रही है। तो यहाँ पे आई कहता है नहीं बिल्कुल भी नहीं, मैं तुमसे प्यार करता हूँ और मैं सभी लोगों को दिखा देना चाहता हूँ कि तुम मेरे हो और मैं नहीं चाहता कि कोई भी हमारे बीच में आए।
तो यहाँ पे नाई कहता है कि यूनिवर्सिटी में सभी लोग हमारे बारे में जानते हैं, तो तुमको इस तरह से कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे नाई ए को बताता है कि टॉन की गर्लफ्रेंड एम ने अपने आठ साल पुराने रिलेशनशिप को इसी एग्जाम टाइम में ख़त्म करने की बात कही है, मुझे बहुत ज़्यादा डर लग रहा है टॉन के लिए। तभी यहाँ पे इंता आता है और लोगों से कहता है क्या सच में वो लोग ब्रेकअप कर रहे हैं, मैंने सुना कि उन लोगों का रिलेशनशिप हमेशा ख़त्म होता रहता है, स्टार्ट होता रहता है। और हो सकता है कि एम्प ने टॉन से अपनी इंपॉर्टेंस को शो करने के लिए और उसको एहसास कराने के लिए उसे ब्रेकअप करा हो। तो यहाँ पे नहीं कहता है कि मुझे लगता है कि इस बार सच में वो लोग ब्रेकअप कर रहे हैं क्योंकि एम्प ने सोशल मीडिया पे अपने नए बॉयफ्रेंड के साथ पिक्चर को अपलोड करा है। तो यहाँ पे इंता कहता है खैर अच्छा वो लोगों ने ब्रेकअप कर लिया, मैं उन दोनों के झगड़ों से बहुत ज़्यादा परेशान हो गया, मैं सोच के परेशान हो गया कैसे उन लोगों ने अपने रिलेशनशिप को आठ साल तक बरकरार रखा। तो यहाँ पे नहीं कहता अगर तुम्हें हिम्मत है तो तुम ये बात टॉन के सामने कहो। तो यहाँ पे इंता कहता है मैं क्या पागल हूँ, अगर मैं उसके सामने कहूँगा तो मेरे फेस पे पंच करेगा। और यहाँ पे इंता कहता है खैर ये सारी बातें छोड़ो और हम मुझे बताओ कि हम लोग ट्रिप पे कहाँ पे जाएंगे। तो यहाँ पे नाइन लोगों से कहता है कि एक्चुअली हम लोग नान जा रहे हैं आई के घर पे। तो यहाँ पे इंता कहता है ये काफ़ी अच्छी बात है, हम लोग टॉन को किसी न किसी मंदिर पे लेके चलेंगे क्योंकि नान में बहुत ज़्यादा मंदिर है उसके बैड लक को दूर करने के लिए। फिर नेक्स्ट सीन में हमें नाई और उसके पूरे ग्रुप को लंच करते हुए दिखाया जाता है, जहाँ पे नाई जो होता है अपने सारे दोस्तों से बताता है कि मैंने ग्रुप चैट पे ट्रिप का सारा प्लान अपलोड कर दिया, तुम लोग जाके वहाँ पे चेक कर सकते हो। तो यहाँ पे इंता कहता है हाँ ठीक है, मैं बाद में उसको देख लूँगा। और फिर यहाँ पे वो टॉन को देख रहा होता है जो कि बहुत ज़्यादा परेशान होता है। तब यहाँ पे नाई जो होता है वो ए से कहता है कि सुनो मैं एक जोक करूँगा और तुम्हें मेरे साथ जोक करना है, मैं चाहता हूँ कि टॉन लाफ करे, इस बात की बहुत ज़्यादा चिंता है कि वो बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड है। तो यहाँ पे आई कहता है ठीक है फिर तुम शुरू करो, मैं तुम्हारे जोक में तुम्हारी हेल्प करूँगा। और फिर यहाँ पे लोग बहुत ज़्यादा जोक करते हैं और टॉन को हंसाने की बहुत ज़्यादा कोशिश कर रहे होते हैं। तो यहाँ पे टॉन कहता है बस अब ये सब बंद करो, मैं हार्ट ब्रोकन हूँ, तो क्या मुझे भी तुम लोगों के साथ ये पागल वाला गेम खेलना पड़ेगा। तो यहाँ पे इंता मोबाइल निकालता है और उसमें भजन लगाता है और टॉन से कहता है कि मेरे पास एक सोल्यूशन है, तुम चीज़ों को जाने दो। तो यहाँ पे टॉन जो होता है वो इंता का मोबाइल बंद कर देता है, उससे कहता है इंता तुम बहुत ज़्यादा अनोइंग हो। यहाँ पे आई कहता है कि उसको तुम्हारी चिंता है और ताज़ा घाव शुरुआत में इसी तरह से दुखता है, लेकिन कोई बात नहीं, तुम आगे चल के बहुत जल्दी ठीक हो जाओगे। तो यहाँ पे टॉन कहता है कि ये काफ़ी गहरा जख्म है, मुझे लगता है कि मुझे काफ़ी समय लगेगा इस जख्म को भरने में। तो यहाँ पे आई कहता है कि तुम किसी ऐसे इंसान को ढूंढ लो जो कि तुम्हारे जख्मों को और जल्दी भर दे। तो यहाँ पे टॉन मना करता है और कहता है कि अभी मैं पुराने घाव से नहीं उभरा हूँ और मुझे नया घाव नहीं चाहिए, मैं कुछ समय के लिए अकेला रहना चाहता हूँ। तो यहाँ पे नाई कहता है कि मुझे बहुत ज़ोरों की नींद आ रही है, सब लोग चलो चल के अपना बैग पैक कर लो, हम लोग कल सुबह आठ बजे यहाँ से निकलेंगे ट्रिप के लिए। तो यहाँ पे टॉन कहता है खैर गाइस ये सब छोड़ो, क्या मैं अपने साथ किसी जूनियर को ला सकता हूँ? तो ये बात सुनकर सब लोग बहुत ज़्यादा शौक हो जाते हैं और इंता उससे पूछता है कि वो कौन है। तो यहाँ पे टॉन उससे कहता है कि वो मेरे घर के पास में ही रहता है, मेरा पड़ोसी है, हम लोग एक दूसरे को काफ़ी समय से जानते हैं। आई और नाई तुम दोनों लोग एक कपल के रूप में वहाँ पे जा रहे हो, इंता के लिए उसके साथ नाइन है और मैं अकेला हूँ और इसीलिए मैं चाहता हूँ कि मेरे साथ वो जूनियर आए। तो यहाँ पे नाई कहता है कि ये तुम पर है, तुम उसे अपने साथ ला सकते हो, लेकिन तुम्हें बहुत जल्दी ठीक होना होगा। सो फ्रेंड्स इसका नेक्स्ट पार्ट आपको मॉर्निंग में 9:45 AM तक मिल जाएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बने रहिए हमारे साथ।